नजरबंदी खात्मोते महभूबा मुफ्ती ने तिरंगा ना उठाने का एलान किया तो हंगावा मज गया जमू कश्मीर में बीजेपी ने महभूबा मुफ्ती को सक्त संदेश देने के लिए तिरंगा यात्राएं निकाली तो खुद महभूबा की पार्टी के ही तीन अगर जब तक हमारा अपना जंडा टाकूं ने डाके में ले लिया है तब तक हम किसी और जंडे को हाथ में देए तिरंगे पर महभूबा के इस बयान का जवाब कल बीजेपी ने तो पीडीपी दफ्तर पर तिरंगा लहरा कर दे दिया लेकिन महबूबा को असली जटका अपनी ही दल से मिला जम्मू के तीन पीडीपी नेताओं ने महबूबा के बयान से नाराज होकर पार्टी से इस्तिफा दे दिया ये नेता हैं वेद महाजन, टी-एस बाजवा और हुसेन अलीवफा जो हमने चिठी लिखी है, उसमें हमने ये कहा है कि हम अपने आपको जो आपने एक फैसला, एक प्रेस कांफरस में एक बात कहा दिया रिकार्डिंग अबर नेशनल फ्लैक, हमारा एक जो एक नेशनल प्राइड है हमारे लिए उसके बारे में जो आपने कहा है हम अपने आपको डिस एसोसेट हम उस बियान को अपने आप से लग करते हैं महभुबा जी ने एक स्टेडमेंट दी है तो जमू के लोगों में एक रोश पैदा होता है वो रोश का जो सामना करना पड़ता है वो पिपल्स देमोक्रेटिक पार्टी की जो यहां की लीडरिशिप है उसको करना पड़ता है तो मैं समझता हूँ कि ऐसी स्टेडमेंट आनी चाहिए जैसे के मुस्ति साब के टाइम आया करती थी बीजेपी ने महबुगा के बयान पर तीखा घुस्सा जाहिर किया है बीजेपी कारेकरताओं ने कल जम्मू में पीडीपी के दफ्तर पर तिरंगा लहरा दिया महबुगा की तस्वीर पर पेंट फेग दिया संदेश ये था कि हिंदुस्तान अब तिरंगे का अपमान नहीं सहेगा बढ़काओ भाशनों में नहीं आने वाली जम्मू कश्मीर की जनता इनकी साजशों में नहीं आने वाली यही कारण है कि पीडीपी के तीन तीन बड़े दिगजनेता वो पीडीपी से त्याग पत्र कर चुके हैं उन्होंने रिजाइन दिया है और आने वाले दिनों में आप देखेंगे और भी बड़े नेता पीडीपी से रिजाइन करें देखिए मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पीडीपी के कारिकरताओं को भी अब डर बन गया है कि कोई भी इसको सेहन करने वाला नहीं है वही नतीजा है कि इन्होंने इस परकार से चाई वो हुसाइन अलीवफा हो टीएस वाजवा हो वेद महाजन हो जो लगातार इस पार्टी के साथ जुड़े थे महबुबा के बयान पर पीडीपी के तीन नेताओं के इस्तीफे का संदेश साफ है कि कश्मीर बदल रहा है और नए कश्मीर में अलगावाद की फसल सूख गई है जब मुसे सुनील भट के साथ आज तक भी रो